दोस्तो दुनिया में रोज नए नए चीजों का विश्कार होता रहता है। इनमें से कुछ गैजेट यूजफुल होते हैं तो कुछ मनोरंजन के लिए बनाय जाते हैं। दुनिया चाहे कितनी भी एडवांस क्यों न हो जाया लेकिन कुछ गैजेट ऐसे होते हैं जो सबके लोग प्रिय होते हैं। इनमें से सबसे लोग प्रिय है साइकल। साइकल लोग को इसलिए जादा पसंद है क्योंकि साइकल बिना तेल और आपकी उड़जा से चलती है। सा नमबर वन पैरा ब्लो फ्लाइंग बाइक इनसानों को हवा में उड़ने की बहुत ज़ादा चाह होती है यानि इनसान भी पक्षियों की तरह हवा में उड़ना चाहते हैं। इसलिए इनवेंशन ने ऐसी कई चीजों का विश्कार किया है जो कि हवा में उड़ सकता है। ऐ ये बाइक हवा में उड़ने लगती है जैसे कि हलिकॉप्टर उड़ता है ये बाइक हवा में 40 किलोमेटर प्रती घंटे की स्पीड से उड़ती है इस बाइक की कीमत 26 लाग रुपए है ये दुनिया की सबसे खतरनाक और सबसे तेज़ चलने वाली साइकल है क्योंकि साइकल में जैट इंजन का इस्तमाल किया गया है इस जैट इंजन की मदद से ये साइकल रॉकेट की तरह चलती है ये साइकल मातर 30 से 35 सेगंड में 80 किलोमेटर की रफ़तार पकड़ लेती है जिसे कंट्रोल कर पाना थोड़ा बहुत मुश्किल सा हो जाता है इस साइकल की स्पीड को देखकर हर को इस साइकल को चलाना चाता है क्या आप भी इस साइकल को चलाना चाते हैं हमें नीचे कॉमेंट करकर जरूर बताएं सिट गो दुनिया की सबसे उनोखी और फुली फंक्शनल लेक्रिक साइकल है इस साइकल की सबसे खास बात तो यह कि आप इस साइकल को कहीं भी फोल्ड करके ले जा सकते हैं दोस्तों जिने ट्राफिक में फसा रहना पसंद नहीं है वो तो इस साइकल को ज़रूर खरीदें क्योंकि आप इस साइकल से ट्राफिक से बच सकते हैं इस साइकल का वजन मातर 10 किलो है जिसे आप कई भी उठा कर ले जा सकते हैं सड़क पर ये साइकल 30 किलोमेटर प्रती घंटा की स्पीड से चल सकती है और एक बार चार्ज होने पर 35 किलोमेटर तक चलती है व्यज़े तो सभी बाइसिकल को बैट कर चलाना पड़ता है लेकिन इस बाइसिकल को आपको लेट कर चलाना पड़ेगा यानि कि आप रिलक्स करते हुए भी आप इस बाइक को चला सकती है यहीति इस बाइक की खासियत जनाब इस साइकल में आपको पेडल सामने दिया जाता है जिससे आप लंबा सफर असानी से तेकर सकते है इस साइकल लोगों को काफी ज़ादा पसंद आती है इसलिए company ने अलग-अलग तरह की cycle भी बनाना शुरू कर दिया ये cycle हमारी सबी cycleों में से अलग है और सबसे विचितर भी है इसके पीछे के टायरों को मकड़ी के पैर की तरह बनाया गया है जो चलने में मकड़ी की तरह चलती है इस मकड़ी जैसे दिखने वाले पार्ट को बनाने में 400 से ज़ादा element का प्रियोग किया गया है लेकिन इस cycle की सबसे बुरी बात तो ये है कि cycle को flat surface जगह पर ही चलाया जा सकता है इस cycle को बनाने में काफी ज़ादा समय भी लगा था इस तरह की cycle market में अप्रलब्द नहीं है क्योंकि cycle का एकी model बनाया गया था जो कि कुछ इस तरह का दिखाए देता था दोस्तो आपको इन जीबों गरीब cycle में से कौन cycle सबसे अच्छी लगए उसे नीचे comment करकर ज़रू पता है और असी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को भी subscribe करें and thank you for watching this video